थाना मिलक शेत्र में घर में सो रही युवक की गोली मार कर हत्या पुलिस जान्थ में जूटी परीजनों के अनुसार रात के गोली चलने की आवाज सुनी आवाज सुनकर वह बैठक में पहुंचे चारपाई पर ग्यानी खून से लगपत पड़ा हुआ था परीजनों ने चीक पुकार मचाना शुरू कर दिया चीक पुकार से हरकंप मजगया और कुछ देर में ग्रामिनों की भीड लग गई परीजन उसे सरकारी एस्पतार लेकर पहुंचे जहां डॉक्टरों ने उसे देखते ही मिरत गोशित कर दिया तो पापई की अबास समझ वाई बास और कुछ ना कही हमने देगी तो गोली लागी भी तो फिर बास अबास भाई तो होस खराबी गए जो लेगए तुरण बताई किसी पर कोई सख क्यों किसली है कैसे गो किसके सख काहओ घर आओ थी मुझा मैं पैसी पियाओ तो मै निकाहाओ पिती गोलो खेत पर बाट का भी मैने चार पाई का मुझा प्रकास है मेरा जे ग्यानिंदर ने ते मेरा चेचेचेरा भाई है रात को किसी ने आकर मच्छादानी कुपर से घोली मारती, जो बहाँ से भागने के वाद आर्मे पहुंचा, घर में जाने के वाद गिर गया, तो लोग पता लगा, तो उनने देख रहे हैं, आनक खाना में लेगा मिलाक, बहाँ से उनने पोष्ट बादम के लिए रामपुर सुचना पर पहुंची पुलिस ने मिरतक युवक के शब का पंचनामा भर पोस्माटम के लिए जिलास पताल भेज दिया, परीजनों के अनुसार मिरतक युवक दो भाईयों में सबसे बड़ा था, और बिलासपूर मार्ग स्थित एक डिगरी कॉलिज से आईटी आई कर र कि वजहों की जान चल रही है कर लिए में, अगर इसी ग्रिजगर्टना का अनावरंड किया जाए और अगर्टी की जिरुपतारी करते हैं, सेज्गिदी कारिवाई की बड़ादे हैं